छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव के समय कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में प्रदेश में शराबबंदी की बात की थी, लेकिन दस महीने बीत जाने के बाद भी पूर्ण शराबबंदी प्रदेश में लागू नहीं हो पाई है। इधर सरकार ने दो समिति का गठन कर शराबबंदी की ओर बढ़ने की बात पर जोर देती नजर आ रही है। दो समितियों में एक प्रशासनिक और दूसरा सामाजिक है। सरकार का मानना है कि प्रदेश में सामाजिक जागरूकता सबसे जरूरी है, इसलिए सभी समाज में शराब से नुकसान पर जागरूकता फैलाई जा रही है। वहीं प्रशासनिक समिति में शामिल विधायक प्रशासनिक जानकारी जुटाने का काम कर रही है। अब प्रशासनिक समिति ने प्रदेश में शराबबंदी के चरण में एक नया फॉर्मूला अपनाने की बात कही, जिसमें शराब की बिक्री का डाटा इकट्ठा किया जाएगा, जिसमें शराब पीने वालों की जगह बोतलों की गिनती कर खपत के आंकड़े जुटाने की बात कही जा रही है। साथ ही प्रदेश में और नशा मुक्ति केंद्र भी बढ़ाए जाने पर जोर दिया गया है। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में दो हज़ार अठारह उन्नीस में शराब की बिक्री में लगभग चार हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का राजस्व राज्य सरकार को मिला है। प्रदेश में छह सौ इक्यावन शराब दुकानें हैं, इनमें विदेशी की तीन सौ पाँच और देसी शराब की दुकान तीन सौ छियालीस है। समिति के द्वारा शराब की बोतल गिनती किए जाने के फरमान के बाद प्रदेश में शराबबंदी को लेकर सियासी घमासान मचा हुआ है। सत्ता पक्ष सफाई दे रहा है तो वहीं विपक्ष सत्ता पर हावी होता नजर आ रहा है। सत्ताधारी दल की बात करें तो कांग्रेस आज भी मान रही है कि घोषणा पत्र के अनुसार सरकार पूर्ण शराबबंदी की ओर आगे बढ़ रही है। कांग्रेस का मानना है कि अचानक शराबबंदी पर पाबंदी लगाने के बजाय चरणबद्ध तरीका अपनाया जा रहा है, जिससे किसी को भी परेशानी नहीं होगी। साथ ही पांचवी अनुसूची के अनुसार जिन्हें शराब दिया जाना अनिवार्य है, उसे भी समिति अध्ययन कर रही है। साथ ही शराब तस्करी न हो और इस पर ध्यान दिया जा रहा है। कांग्रेस के प्रमुख प्रवक्ता ने पिछली सरकार पर शराब को बढ़ावा देने का आरोप भी लगाया है।
हाँ, दो महत्वपूर्ण कमेटियां बनाई गई हैं। एक माननीय विधायकों की कमेटियां हैं और एक सामाजिक कार्यकर्ताओं की, सामाजिक संगठनों की समितियां बनाई गई हैं। ये समितियां अध्ययन कर रही हैं किस प्रकार से छत्तीसगढ़ में शराबबंदी लागू की जाए। बहुत सारी व्यवहारिक दिक्कतें हैं। छत्तीसगढ़ में पांचवी अनुसूची क्षेत्र की बहुत सारी पंचायतें हैं जिन्हें शराब पाँच लीटर तक शराब रखने का आदिवासी वर्ग को अधिकार है, उनके इस अधिकार को भी देखना है। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ भौगोलिक भौगोलिक रूप से छः सीमावर्ती राज्यों के साथ जुड़ा हुआ है। शराबबंदी होने के बाद तस्करी की स्थिति न पैदा हो, इन सारी चीज़ों का अध्ययन करने के बाद में जो राज्य के लिए बेहतर होगा वह हमारी सरकार कदम उठाएगी। और इस चीज़ के लिए पूरी तरीके से हम लोग प्रतिबद्ध हैं कि छत्तीसगढ़ में शराब की खपत कम की जाए और पूर्ण शराबबंदी को छत्तीसगढ़ लागू। यदि भारतीय जनता पार्टी चाहती और उसके अंदर इच्छा शक्ति होती तो आज छत्तीसगढ़ देश के सर्वाधिक शराब की खपत वाले राज्यों में से एक नहीं होता। भारतीय जनता पार्टी की तत्कालीन सरकार ने यह नीति बना के रखा था कि किस प्रकार अधिक से अधिक संख्या में शराब की बिक्री हो, शराब से राजस्व की कमाई हो।
शराबबंदी को लेकर पिछली सरकार ने भी पहल जरूर की थी, समिति भी बनाई गई, लेकिन समिति का रिपोर्ट शराबबंदी की ओर इंगित करता नजर नहीं आया। अब नई सरकार ने नई समिति बनाई तो विपक्ष में बैठी भाजपा ने समिति को आड़े हाथों लेते हुए इसे सरकार के द्वारा खानापूर्ति करार दिया है। भाजपा का साफ कहना है कि जब कांग्रेस ने घोषणा पत्र में कहा था तो समिति न बनाकर एक बार में ही प्रदेश में शराबबंदी कर दे। भाजपा अब राज्य सरकार पर शराबबंदी के नाम पर धोखा देने का आरोप भी लगा रही है। समिति के फैसले को भाजपा हास्यास्पद करार दे रही है।
शराबबंदी के नाम पे कहीं धोखा हुआ है पूरे देश में तो छत्तीसगढ़ में हुआ है। शराब और शराब प्रेमियों के प्रति जिस प्रकार से जो प्रेम है आबकारी मंत्री का, जग जाहिर सी बात है। और ये एक अजीब सा अतार्किक फैसला है कि शराब की आप बोतलें गिनेंगे, वेयर हाउस से खुद ब खुद बोतल सील होकर आती है। और शराबबंदी के नाम पे ऐसा लगता है कि ये बड़ा ही अजीबोगरीब फैसला पूरे देश में देखने मिलेगा, जिससे छत्तीसगढ़ की बदनामी के अलावा और कुछ नहीं होगा। ये सरकार किस तरीके से शराबबंदी करेगी, इसका सबसे बड़ा प्रत्यक्ष उदाहरण दस महीनों में दिख गया है। लगातार कमेटी का हवाला दिया जा रहा है। मैं पूछना चाहता हूँ, कौन सी सामाजिक संस्था है जो नहीं चाहती कि शराबबंदी हो? तो ये कहीं ना कहीं शराबबंदी के नाम पे धोखा दे रहे हैं, नित नए नए प्रयोग कर रहे हैं और ये अंधेर नगरी के अलावा और कुछ नहीं है। इस प्रकार के फैसले को धरातल में आप नहीं उतार सकते हैं। ये बड़ा अजीबोगरीब सा फैसला है, हास्यास्पद बात है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है।
शराबबंदी को लेकर पक्ष विपक्ष आमने सामने हैं। जहां भाजपा राज्य सरकार पर शराबबंदी नहीं करने का आरोप लगातार लगा रही है, तो वहीं भूपेश सरकार आहिस्ते आहिस्ते शराब को प्रदेश से बाहर करने के कवायद में जुटने की रट लगा रखी है, लेकिन अब तक इससे प्रदेशवासियों को कोई लाभ होता दिखाई नहीं दे रहा है। Bureau report, Desh T V.
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh T V, we report, you decide.